हेलो फ्रेंड्स, स्वागत था आपका अपने यूट्यूब चैनल पर, आज की वीडियो नीट यूजी स्टुडेंट्स के लिए इंपोर्टेंट रहने वाली है, जो भी स्टुडेंट्स नीट की काउंसलिंग में पार्टिस्पेट कर रहे हैं, तो आप सभी को किलियर कर दे कि नीट का revised result आ चुका है, पहले जो result आया था, उसके अंदर को change इस धूए है, तो सबसे पहले जिन भी स्टुडेंट्स ने अपना वापिस से revised result नहीं देखा है तो सबसे पहले वो देखिएगा, उसका बाद एक urgent official notice भी जारी हुआ है, वो मैं आपको बताने वाली हूँ तो गैज अगर आप इस चैनल पर नए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि आपको नीट यूजी से related की हल टाइप के information time to type मिलती रहे चाहे all इंडिया कोटा से related counseling हो चाहे state quota सभी state से related की update आपको इस चैनल के मिलती रहेगे तो गैज statewide जो है मौप अप राउंड की counseling चल रही आप सभी को पता है all इंडिया कोटा की मौप अप हो चुका है state vacancy round स्टार्ट हो रहा है और गैज state quota का मौप अप जो चल रहा है उसी में revised result आया है तो वही मैं आप से करने वाली हूं तो देखिए हम डिरेक्टली जो पीडियो फाइल आज जारे हुई है वही ओपन कर लेते है तो गैज यह लिस्ट मैंने ओपन कर दी है यह यह provisional वापिस से दोवारा से लिस्ट आई है यह provisional combined merit list of NEET UG 2021 aspirants who have submitted willingness to participate in mop-up round of state quota counseling for admission to MBBS BDS session 2021 ठीक है तो गैज यह जो merit list है सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए यह कौन से state की है तो गैज यह पंजाब state की है अगर आपने पंजाब state में apply किया था तो आप अपना देख सकते है ठीक है merit list में आप कहां पर लाई करते है तो गैज यहाँ पर serial number दिया है जिससे आपको यह पता चल जाएगा total कितने students है जो mop-up round के अंदर counseling में participate कर रहे है यहाँ students का registration number दिया है name दिया है father name नीट roll number नीट में उनने कितने marks score की थी नीट में उनका rank क्या था और यहाँ पर category mention है ठीक है तो हम देखेंगे total मिलाकर यह 23 pages है तो इन 23 pages के अंदर total कितने students है directly हम यह देख लेते हैं जो mop-up round के अंदर पार्टिस्पेट कर रहे है तो guys कितने student है 711 student total ऐसे है जो mop-up round के अंदर पार्टिस्पेट कर रहे है और जो minimum qualifying marks students की रहे है उन students ने भी apply किया है 711 student rank तक ऐसे student भी आ गए है जिनके 108, 112, 116, 117, 118 जो minimum qualifying marks रहे है वो students भी आए है आम देख सकते हैं अगर मैं बात करूं 200 से अबोग कितने students है मोप-up round है ठीक है यह revised result है guys आपको जरूर चेक कर लेना है तो 200 से उपर आप यहां से देखेंगे 587, 201 ठीक है only 587 student ऐसे है जिनके marks 200 से अबोग है ऐसे ही अगर मैं बात करूं 300 से अबोग कितने students के marks है इस list के अंदर तो वो भी हम देख लेते है guys यह list है यहां आ चुका है 302 ठीक है 300 से अबोग जो marks है वो for 29 students के marks है तो अब वो seat पर depend करता है कि total कितनी seat है move होकर आती है और मोप-up round का जो schedule है guys पंजाब state का वो जारी कर दिया गया है आप official website से देख सकते है और अगर फिर भी आपको कोई doubt होता है तो आप comment की जड़ी यह पोच सकते है और guys वीडियो पसंद आए तो like और share जरूर किजएगा चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले ताकि आपको नीट यूजी से related की हल टाइप की information हल state की information छोटे से छोटे और बड़ी से बड़ी time पर आप तक पहुंच सके तो गया जल्द ही मिलते हैं next new update के साथ तब तक के लिए thank you